नमस्कार शिक्षार्थियों, आहार विज्ञान एवं पोषण की व्याख्यान श्रृंखला में उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के गृह विज्ञान विभाग से मैं Dr. Preeti Bora आपका स्वागत करती हूँ। आज हम बात करेंगे आहार नियोजन एवं संतुलित आहार के बारे में। सर्वप्रथम हम जानेंगे आहार नियोजन का क्या अर्थ है। आहार नियोजन सोच विचार के उपरांत यह सुनिश्चित करने की प्रक्रिया है कि किसी भी व्यक्ति या परिवार के लिए एक निश्चित समय अवधि के अंतर्गत <clears throat> अपने भोजन में कौन-कौन से भोज्य पदार्थ सम्मिलित किए जाते हैं। यह जो अवधि है यह एक दिन की भी हो सकती है, एक सप्ताह या एक माह की भी हो सकती है। इस अवधि में व्यक्ति के आहार का स्वरूप आहार नियोजन द्वारा सुनिश्चित किया जाता है। इसके अंतर्गत यह तय किया जाता है कि भोजन किस प्रकार का होगा, उसमें कौन से व्यंजन सम्मिलित होंगे, कितनी मात्रा में होंगे और भोजन को किस समय ग्रहण किया जाना चाहिए, यह सभी प्रश्नों के उत्तर आहार नियोजन के माध्यम से प्राप्त किए जाते हैं। और एक बार आहार का स्वरूप तैयार हो जाने पर कच्ची सामग्री को भी क्रय किया जाता है। आहार नियोजन के क्या उद्देश्य हैं? सर्वप्रथम इसका यह मुख्य उद्देश्य है कि जिन व्यक्तियों के लिए आहार नियोजन किया जा रहा हो, उनकी आवश्यकता के अनुरूप उनको पर्याप्त पोषक तत्वों की प्राप्ति हो। अन्य उद्देश्य है यह सुनिश्चित करना कि व्यक्ति किस समय, किस प्रकार एवं कितनी मात्रा में भोजन ग्रहण करेगा। आहार को रुचिकर बनाने हेतु और उसमें विविधता लाने हेतु अलग-अलग खाद्य समूहों से अलग-अलग खाद्य पदार्थों को आहार में सम्मिलित करना भी इसका एक उद्देश्य है। और खाद्य पदार्थों को क्रय करने संबंधी निर्णय लेना एवं पारिवारिक खाद्य बजट को नियंत्रित करना। आहार नियोजन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य जिनके बारे में हमें जानना आवश्यक है। सर्वप्रथम पोषक तत्वों और उनके स्रोतों के बारे में जानकारी होना आहार नियोजन करने से पूर्व अत्यंत आवश्यक है। पोषक तत्वों की शारीरिक मांग एवं विभिन्न व्यक्तियों के लिए पोषक तत्वों की जो अनुशंसित मात्राएँ हैं उनके बारे में भी जानकारी होना आवश्यक है। और जिन व्यक्तियों के लिए आहार नियोजन किया जा रहा है उनकी आहारी आदतें एवं उनका आहारी इतिहास की जानकारी होना भी अत्यंत आवश्यक है। इसके अतिरिक्त मौसम के अनुरूप खाद्य पदार्थों की उपलब्धता और उनका अनुमानित क्रय मूल्य की भी जानकारी होना आवश्यक है। आहार नियोजन मूलतः एक विश्लेषण प्रक्रिया है, जबकि उपरोक्त आधारभूत जानकारी के परिप्रेक्ष्य में आहार नियोजन को व्यावहारिक एवं वास्तविक वास्तविक स्वरूप दिया जाता है। आहार नियोजन की प्रक्रिया में अनुभव एवं प्रयोग द्वारा सुधार लाया जा सकता है और किसी व्यक्ति का आहार नियोजन करने के लिए यह आवश्यक है कि हमें उसके पोषक तत्वों की आवश्यकता के संबंध में उचित जानकारी हो।
अब हम बात करेंगे अनुशंसित आहारीय भत्तों रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंसेस के बारे में, जिन्हें हम आरडीए भी कहते हैं। Indian Council of Medical Research द्वारा भारतीयों हेतु अनुशंसित आहारीय भत्ते प्रस्तावित किए गए हैं, जो आहार नियोजन में एक पथ प्रदर्शक का कार्य करते हैं। मूलतः यह आहार में उपस्थित पोषक तत्वों की वह मात्रा है जो जनसंख्या में उपस्थित अधिकांश व्यक्तियों की पोषक तत्वों की आवश्यकता की पूर्ति करती है। इन भत्तों को प्रस्तावित करते समय कुछ बातों जैसे विभिन्न व्यक्तियों के मध्य पारस्परिक भिन्नता, भोजन पकाने की प्रक्रिया के दौरान पोषक तत्वों की हानि और उनकी गणना में अंतर्निहित निहित सटीकता का अभाव, इन कई बातों पर विशेष ध्यान दिया जाता है। और इन भत्तों की गणना करने में अतिरिक्त सुरक्षा अंतरालों that mean safety margins का भी प्रबंध किया जाता है, जिससे क्या होता है कि अगर विभिन्न व्यक्तियों के मध्य पोषक तत्वों की आवश्यकता के मध्य भिन्नता होते हुए भी जो अनुशंसित आहारी भत्ते होते हैं, वह जनसंख्या में उपस्थित अधिकांश व्यक्तियों की पोषणीय आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। सामान्यतः यह भत्ते ninety seven to ninety eight percent जो पॉपुलेशन होती है, उसकी पोषणीय आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। और इन भत्तों में पोषक तत्वों की अनुशंसा करते समय शरीर में पोषक तत्वों के अवशोषण एवं उनकी उपलब्धता पर भी ध्यान दिया जाता है। आहार नियोजन में सुविधा हेतु आईसीएमआर द्वारा यह भी स्पष्ट किया गया है कि किस खाद्य समूह में कितनी मात्रा में खाद्य पदार्थ आहार सम्मिलित किए जाएँगे और उनकी यह मात्रा पोर्शंस या इनको हम अंश मात्रा भी कहते हैं, इनके रूप में दर्शाई गई है। और खाद्य पदार्थ के एक अंश में कितनी पोषक तत्वों की मात्रा उपस्थित होगी, यह भी जानकारी दी गई है। जैसे आप इस तालिका में देख सकते हैं कि कच्चे खाद्य पदार्थ का एक अंश कितनी मात्रा का है और उनमें कितनी पोषक तत्वों की मात्रा है। जैसे उदाहरण के लिए अगर हम अनाज या मोटे खाद्यान्न का खाद्य समूह लें तो उसका एक अंश जो है वह तीस ग्राम का है और उसमें लगभग सौ किलो कैलोरी ऊर्जा, तीन ग्राम प्रोटीन, बीस ग्राम कार्बोहाइड्रेट तथा पॉइंट एट ग्राम फैट या वसा है। इसी तरह दालें, अंडा, मांस, मछली, वसा रहित दूध, जड़ एवं कंद, हरी पत्तेदार सब्जियाँ आदि के भी जो कच्चे खाद्य पदार्थ हैं, इनके अंशों की मात्रा कितनी होती है और उनमें कितने पोषक तत्व होते हैं यह इस तालिका में दिया गया है। आहार नियोजन के कुछ सिद्धांत हैं, जैसे नियोजित जो भी आहार हो वह संतुलित होना चाहिए, उसमें पोषक तत्वों की मात्रा उचित होनी चाहिए, सभी परिवार के सदस्यों की पोषक तत्वों की मांग की पूर्ति होनी चाहिए, सरल होना चाहिए और आहार को तैयार करने में पोषक तत्वों की अधिक हानि नहीं होनी चाहिए। जिन व्यक्तियों के लिए आहार नियोजन किया जा रहा है उनकी पसंद नापसंद का भी ध्यान रखा जाना चाहिए। आहार नियोजन व्यक्ति को तृप्ति देने वाला होना चाहिए और इसमें एक व्यक्ति के भोजन में सम्मिलित अंश मात्रा पर्याप्त होनी चाहिए। यह पारिवारिक बजट के अनुरूप होना चाहिए और खाद्य पदार्थों की उपलब्धता का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए।
कुछ बिंदु हैं जिन पर ध्यान देना आवश्यक है जब हम आहार नियोजन करते हैं। जैसे आहार नियोजन करते समय यह बातों का ध्यान रखना चाहिए कि आहार रुचिकर हो, उसमें विविधता हो। ऐसे पकाने की विधियों का चुनाव करें जिसमें पोषक तत्वों की न्यूनतम क्षति हो। सभी खाद्य समूहों में से खाद्य पदार्थ सम्मिलित हों। साबुत अनाज, उसना चावल जिसे हम पारबॉइल्ड राइस भी कहते हैं और माल्टेड जो सीरियल्स होते हैं उनका प्रयोग भी किया जाना चाहिए क्योंकि यह स्वास्थ्यवर्धक होता है। मोटे और अनरिफाइंड या अपरिष्कृत अनाजों को भी अधिक मात्रा में शामिल किया जाना चाहिए क्योंकि इनमें पोषक तत्व और रेशा पाया जाता है। साबुत दालों का प्रयोग अना अधिक करना चाहिए और <clears throat> इन्हें गलाने के लिए खाने के सोडे का प्रयोग नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे पोषक तत्वों की हानि होती है। अनाजों और दालों का मिश्रित प्रयोग करना चाहिए क्योंकि इससे आहार में प्रोटीन की गुणवत्ता में वृद्धि होती है। विभिन्न प्रकार के वनस्पति तेलों का प्रयोग किया जाना चाहिए। प्रौढ़ व्यक्तियों को अपने आहार में वसा, तेल और शक्कर का प्रयोग संतुलित मात्रा में करना चाहिए और संतुलित आहार के माध्यम से एंटीऑक्सीडेंट्स की भी प्राप्ति होना चाहिए जो शरीर में कोशिकाओं के क्षय को कम करते हैं। हल्दी, सोयाबीन, फल, अदरक, पुदीना आदि ये सब एंटीऑक्सीडेंट के अच्छे खाद्य स्रोत हैं, इसलिए इनको आहार में शामिल करना चाहिए। आहार निर्देश, खाद्य पिरामिड, आहार विनिमय सूची, इन सब के माध्यम से आहार नियोजित किया जाना चाहिए क्योंकि इनसे आहार नियोजन करने में सरलता होती है। आहार में नमक का अधिक प्रयोग नहीं करना चाहिए और स्त्रियों के आहार में लौह लवण युक्त खाद्य पदार्थों को अवश्य सम्मिलित करना चाहिए। इस बात का ध्यान रखा जाना चाहिए कि वसा एवं तेल के माध्यम से शरीर को प्रतिदिन 15 से 20 प्रतिशत प्रतिशत एवं शक्कर द्वारा 5 प्रतिशत ऊर्जा की प्राप्ति हो। अंडे यदि शाकाहारी नहीं है तो अंडे को आहार में शामिल करना चाहिए क्योंकि इससे प्रोटीन की गुणवत्ता में वृद्धि की जा सकती है। मांस एवं पोल्ट्री के उत्पाद को भी सम्मिलित करना चाहिए, परंतु अगर मछली का प्रयोग इनके जगह पे किया जाए वो अधिक स्वास्थ्यवर्धक होना चाहिए। एक समय में भरपेट भोजन ग्रहण करने की बजाय छोटे-छोटे अंतरालों पे कम भोजन ग्रहण करना चाहिए। आहार में ट्रांस फैट्स या हाइड्रोजनेटेड फैट्स का प्रयोग कम या नहीं करना चाहिए। रेशेयुक्त भोज्य पदार्थों को आहार में अधिक सम्मिलित करना चाहिए। आहार में कच्ची फल एवं सब्जियों को भी शामिल करना चाहिए और दूध ज़रूर आहार में शामिल करना चाहिए। आहार नियोजन के कई चरण हैं, जैसे सर्वप्रथम व्यक्ति की शारीरिक स्थिति एवं पोषण संबंधी आवश्यकताओं के विषय में ज्ञान हो। उसके बाद आहार नियोजन कितने समय के लिए करना है यह निश्चित करना चाहिए। फिर विभिन्न खाद्य समूह में से खाद्य पदार्थों का चुनाव करना चाहिए। उसके अनुसार बाजार मूल्य एवं खाद्य पदार्थ की गुणवत्ता का विश्लेषण कर खाद्य पदार्थों का क्रय करें और फिर क्रय क्रय किए गए खाद्य पदार्थों के आहार पर आहार नियोजन करें, व्यंजन सूची बनाएँ और इस प्रक्रिया में शीघ्र नष्ट होने वाली खाद्य सामग्री को प्रयोग पहले करें और ऐसे व्यंजनों को सम्मिलित करें जिन्हें बनाने में बहुत अधिक समय और श्रम न लगे।
अब हम बात करेंगे संतुलित आहार के बारे में। संतुलित आहार वह आहार है जिसमें सभी खाद्य समूहों में से खाद्य पदार्थ शामिल किए जाते हैं, क्योंकि इसी से मानव शरीर के पोषक तत्वों की उचित पूर्ति होती है। संतुलित आहार मनुष्य के शारीरिक एवं मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए पोषक तत्वों की मांग की पूर्ति करता है और इसके प्रयोग से शारीरिक मांग के अनुसार सभी पोषक तत्व उपस्थित होते हैं। संतुलित आहार व्यक्ति को स्वस्थ रखता है, रोग मुक्त रखता है, उत्तम स्वास्थ्य की स्थिति बनाए रहता है और शारीरिक भार को उचित बनाए रखने में मदद करता है। आहार में संतुलन और विविधता प्राप्त करने के लिए यह आवश्यक है कि आहार नियोजन को महत्व दिया जाए और अपेक्षाकृत सस्ते खाद्य पदार्थों को मौसम की हरी सब्ज़ियाँ, फल आदि को शामिल किया जाना चाहिए। और संतुलित आहार के में प्रतिदिन शरीर को प्राप्त होने वाली कुल ऊर्जा का 50 से 60 प्रतिशत भाग कार्बोहाइड्रेट द्वारा 10 से 15 प्रतिशत भाग प्रोटीन द्वारा एवं 20 से 30 प्रतिशत भाग वसा के माध्यम से प्राप्त होना चाहिए। संतुलित आहार का महत्व क्या है? संतुलित आहार ग्रहण करने से व्यक्ति के शरीर के समस्त पोषक तत्वों की मांग की पूर्ति होती है, व्यक्ति रोग मुक्त रहता है, मानसिक क्षमताओं एवं स्मरण शक्ति में वृद्धि होती है। संतुलित आहार आयु एवं लंबाई के अनुसार उचित शारीरिक भार को बनाए रखने में मदद करता है और इससे उत्तम शारीरिक वृद्धि होती है। इसके अलावा संतुलित आहार द्वारा शरीर को रेशा और एंटीऑक्सीडेंट और कई विटामिन्स मिलते हैं जो शरीर को विभिन्न प्रकार की क्षति एवं रोगों से सुरक्षा प्रदान करते हैं। संतुलित आहार को कई कारक प्रभावित करते हैं, जैसे आयु। विभिन्न आयु वर्ग के लोगों के लिए संतुलित आहार अलग अलग तरह से नियोजित किया जाता है। लिंग पुरुषों और स्त्रियों की पोषक तत्व तत्वों की आवश्यकताएँ भिन्न होने के कारण उनके आहार जो संतुलित आहार होता है उसके नियोजन में भिन्नता पाई जाती है। इसके अलावा क्रियाशीलता या व्यवसाय, कम क्रियाशील, मध्यम क्रियाशील तथा भारी जो कार्य करते हैं उन लोगों के लिए संतुलित आहार अलग अलग तरह से बनाया जाता है। विशेष शारीरिक अवस्था जैसे धात्री अवस्था, गर्भावस्था या रोग संक्रमण की स्थिति में पोषक तत्वों की मांग में वृद्धि या परिवर्तन हो सकता है, इन बातों का भी ध्यान रखा जाना चाहिए। जलवायु और मौसम जैसे ठंडे प्रदेश के लोगों में और गर्म प्रदेश के लोगों के पोषक तत्वों की आवश्यकताएँ भिन्न होती हैं, तो उनके आहार को संतुलित बनाए रखने में अलग अलग तरह से नियोजन किया जाना चाहिए। इसके अलावा खाद्य पदार्थों के मूल्य का भी ध्यान दिया जाना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि जो महँगे खाद्य पदार्थ हों वह अधिक पोषक तत्व प्रदान करें। उनकी अपेक्षाकृत कुछ सस्ते खाद्य पदार्थ भी समान पोषक तत्वों की पूर्ति कर सकते हैं। इन बातों का भी ध्यान दिया जाना चाहिए। इस तालिका में आप देखेंगे कि वयस्कों के लिए संतुलित आहार का निर्माण करते समय जो विभिन्न खाद्य समूह हैं, उनके अंशों की संख्या कितनी होनी चाहिए और पुरुषों एवं स्त्रियों में उनके कार्य के अनुसार इन अंशों को कितनी मात्रा में रखा जाना चाहिए। उदाहरण के लिए जैसे हम मोटे अनाज और खाद्यान्नों की बात करें तो यह आप जानते ही हैं कि इनका एक अंश 30 ग्राम के बराबर है और हल्के कार्य करने वाले पुरुषों में संतुलित आहार के लिए हमें 12.5 मोटे अनाज एवं खाद्यान्नों के अंश रखने हैं और स्त्रियों के लिए यह संख्या 9 है। इसी तरह सामान्य कार्य करने वाले पुरुष के लिए 15 और स्त्री के लिए 11 और भारी कार्य करने वाले पुरुष के लिए 20 और स्त्री के लिए 16। इसी तरह विभिन्न अन्य जो खाद्य समूह हैं जैसे दालें, दुग्ध और दूध उत्पाद, जड़ एवं कंद, हरी पत्तेदार सब्जियाँ, इन सब के भी अंश कितने होने चाहिए हल्के, सामान्य और भारी कार्य करने वाले व्यक्तियों के लिए, इसकी मात्रा इस तालिका में दी गई है। इस तालिका में शिशु, बालकों एवं किशोरों के लिए संतुलित आहार बनाने बनाते समय विभिन्न खाद्य समूहों के कितने अंश लिए जाने चाहिए यह दिया गया है। आहार विनिमय सूची क्या होती है? आहार नियोजन में समय एवं बचत की सुविधा के लिए पोषण विशेषज्ञ आहार विनिमय सूची का प्रयोग करते हैं। इसमें जो दैनिक उपयोग में लाए जाने वाले खाद्य पदार्थ हैं उनको एक समूह में वर्गीकृत किया जाता है। सामान्यतः जो खाद्य पदार्थ एक समूह में वर्गीकृत होते हैं उनकी पोषणीय गुणवत्ता लगभग समान होती है और इनमें जो मुख्य पोषक तत्व होते हैं जैसे ऊर्जा, प्रोटीन, वसा एवं कार्बोहाइड्रेट वह लगभग समान मात्रा में उपस्थित होते हैं। सामान्यतः आहार विनिमय सूची में छह से सात मुख्य खाद्य समूह होते हैं जिनमें विभिन्न खाद्य पदार्थ लिए जाते हैं और इनमें जो खाद्य पदार्थ होते हैं वह लगभग एक सी प्रकृति के होते हैं। इस सूची के अंतर्गत यदि हम किसी एक खाद्य पदार्थ को किसी दूसरे खाद्य पदार्थ के स्थान पर चुनते हैं तो दूसरे खाद्य पदार्थ में भी लगभग समान मात्रा में पोषक तत्व होते हैं। जैसे यदि अनाज विनिमय में से हम ब्रेड की एक स्लाइस चुनते हैं तो उसमें जितने मुख्य पोषक तत्व उपलब्ध होते हैं वह एक चपाती से भी उपलब्ध हो जाते हैं। तो अगर हम ब्रेड की जगह चपाती का भी उपयोग करते हैं तो हमें लगभग समान मात्रा में पोषक तत्व प्राप्त होंगे। भारतीय आहार विनिमय सूची में मुख्य खाद्य समूह है प्रोटीन युक्त कार्बोहाइड्रेट विनिमय, जिसमें अनाज विनिमय और जड़ एवं कंद विनिमय है। फिर प्रोटीन विहीन कार्बोहाइड्रेट विनिमय, जिसमें पहला है शक्कर, शहद, सिरप और गुड़, और दूसरा है फलों का जूस, जैम, जेली। फिर है प्रोटीन विनिमय, जिसमें हम मांस, मछली, अंडा, दूध, दालें, नट्स और तिलहन इनको लेते हैं। फिर वसा का विनिमय और शाक सब्जी विनिमय।
मुख्य विनिमय खंड एवं इनके उपखंडों के अंतर्गत समान पोषण मूल्य के खाद्य पदार्थों को सूचीबद्ध किया जाता है। जैसे अनाज विनिमय सूची के प्रत्येक विनिमय द्वारा 15 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, 2 से 3.5 ग्राम प्रोटीन, 0.5 ग्राम वसा और 72 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त होती है। इसी प्रकार जड़ एवं कंद के एक विनिमय से 15 ग्राम कार्बोहाइड्रेट, 0.5 से 2 ग्राम प्रोटीन, 54 कैलोरी ऊर्जा। ऐसे ही प्रोटीन विहीन कार्बोहाइड्रेट, मांस, दूध एवं दूध उत्पाद के विनिमय द्वारा विभिन्न मात्रा में पोषक तत्व प्राप्त होते हैं जो यहाँ दिए गए हैं। दालों के वसा, कम कार्बोहाइड्रेट युक्त सब्जियाँ, मध्यम कार्बोहाइड्रेट तथा उच्च कार्बोहाइड्रेट युक्त सब्जियों से जो पोषक तत्व प्राप्त होते हैं वह भी यहाँ दिए गए हैं। तो शिक्षार्थियों, इस व्याख्यान में हमने आहार विनिमय सूची, आहार नियोजन और संतुलित आहार के बारे में जानकारी प्राप्त करी। आपने जाना कि किस प्रकार कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को ध्यान में रखते हुए हम आहार नियोजन कर सकते हैं। अगले व्याख्यान में हम ऊर्जा तथा अन्य पोषक तत्वों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की जानकारी प्राप्त करेंगे। धन्यवाद।